P value. Amartya इस, इस, इस दुख से जूझ के बाहर निकल गया है। कहता अब sir P, P value का हर बार सर पी वैल्यू हो गया, सर पी वैल्यू करा दिया, और मैं उसको बार बार बोलता कुछ भी नहीं है पी वैल्यू है, टेंशन मत ले उसकी बिल्कुल भी, ठीक।
Yes sir.
अब पता है तुमसे क्या पूछेगा, पी वैल्यू तो पूछ ही रहा है, और पी वैल्यू पूछेगा काई स्क्वायर या एफ की पूछ सकता है, वो भी सिखाऊँगा मैं आपको। अभी तक तो टी और स्टैंडर्ड नॉर्मल की पूछ रहा है ना आपसे। आओ पहले क्वेश्चन करना सीखते हैं। क्या सॉल्यूशन देखो बच्चों, पहले तो बोर्ड पे इस सॉल्यूशन की पहचान देखो सारे बच्चे। क्या आपको सैंपल मीन दिया है? यस। सैंपल वेरिएंस दिया है? यस। पॉपुलेशन वेरिएंस अननोन है ना? अरे पॉपुलेशन वेरिएंस अननोन नहीं है, अननोन तो कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन लगेगा? टी लगेगा। So the test statistics formula will be what? X bar minus mu S upon follows T. अरे यही होगा टेस्ट स्टैटिस्टिक्स आपका। तो एक्स बार कितना दिया भाई? 9.8। म्यू कितना है क्वेश्चन में? कहीं तो दिया होगा 8.8, 8.8। एस कितना है बेटा? इसका रूट करना पड़ेगा, 1.44 का रूट, और एन कितना है? 9, ये आ गया 9। अब आंसर बता जल्दी से, तो पहले इसके बाद में बात करेंगे। और T N T eight degree freedom हो गया। टेस्ट स्टैटिस्टिक्स का आंसर बता दे बस तू, कोई भी बच्चा टेस्ट स्टैटिस्टिक्स का आंसर 2.5। अब बोर्ड पे देखो सारे बच्चे, गलती कहाँ होती है? Please tell me, is this a two tail test और a right tail test? If it is a two tail test then p value is equal to the twice probability t n minus 1 is greater than the test statistics, right? और अगर t की वैल्यू ना दी हो तो z greater than what? If it is a two tail test. If it is a one tail test, हाँ जी बेटा,
टेस्ट स्टैटिस्टिक्स में सर जो म्यू की वैल्यू गिवन होती है म्यू नॉट की, मतलब एच नॉट की, वही पुट करनी होती है।
हाँ जी, हाँ जी बेटा, और क्या टेस्ट स्टैटिस्टिक्स में तो ये तो पुट करोगे, म्यू नॉट ही तो पुट करते हैं जो गिवन होता है। अच्छा, P T N minus one is greater than test statistics, क्योंकि ये टू टेल नहीं है, वन टेल्ड है बेटा, तो इसकी वैल्यू अब एन माइनस वन अल्फा पे मिलती है, है ना बेटा, समझ में आया ना बेटा? तो इसकी वैल्यू अल्फा बाय टू पे मिलती है, ट्वाइस कर देते हैं आप उसको। खैर चलो कर लेते हैं, अभी क्वेश्चन करते हैं। अब बताओ टी एट पे टेस्ट स्टैटिस्टिक्स 2.5 आया, किसी के पास भी टेबल है? Is greater than 2.5, what is the answer?
टू पॉइंट थ्री है टू पॉइंट फाइव परसेंट पे।
2.5% पे 2.3 है, ये आ रहा है पी वैल्यू।
थ्री है।
अल्टरनेटिव की भी गिवन होती तो कैसे करते?
क्या बेटा, क्या गिवन होती?
सर जैसे अल्टरनेटिव में भी म्यू इक्वल्स टू के समथिंग होता, अगर इनइक्वालिटी नहीं होती अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में।
नहीं तो हाँ मेरे बेटा बोल, कोई वैल्यू बोल, क्या होता तो वो वैल्यू बोल दे।
जैसे फाइव होती, म्यू इक्वल्स टू फाइव एच वन
देखो रुक जा बेटा एक मिनट, तेरा म्यू 8.8 है और तुम कह रहे हो कि एच वन में म्यू इक्वल टू क्या होता,
फाइव।
तो ये लेस देन म्यू नॉट होता ना, इसका मतलब लेफ्ट टेल टेस्ट होता ना तब भी। हाँ बेटा
यस सर।
तभी तो लेफ्ट टेल टेस्ट होता बेटा,
ओके सर।
क्योंकि 8.8 से तो छोटी है ना वैल्यू।
अच्छा, तो 8.8 डाल देते टेस्ट स्टैटिस्टिक्स।
बेटा म्यू हमेशा हम किसके लिए काम करते हैं, नल हाइपोथेसिस के लिए। तो म्यू वो ट्रू, वो हमेशा इक्वालिटी के लिए काम करता है, उसकी वैल्यू तो दी होनी चाहिए तभी तो फॉर्मूला काम करेगा।
यस।
तो आप इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को अगर लिखना चाहें तो ये तो लिखा तो हुआ है mu is equal to 8.8, mu is greater than 8.8, can be 9, can be 10, I don't know.
Simple
हाँ क्या आंसर आ रहा है बेटा तेरा? आंसर आ रहा है भाई 0.018। तूने को क्या देखा है भाई? 0.0185 आंसर आ रहा है पी वैल्यू के लिए, 0.085, ये नहीं है
पॉइंट जीरो
85, 185 नहीं, 0.018 सॉरी।
जीरो वन एट ये तीन परसेंट पॉइंट जीरो वन एट यानी कि वन पॉइंट एट परसेंट।
हम्म
हाँ सर यही है, क्योंकि टू पॉइंट फाइव और वन के बीच में ही आ रहा था, हमने इंटरपोलेट ही
हम्म हाँ हो गया क्वेश्चन, समझ में आया ये?
यस
आगे बढ़ो। तो पी वैल्यू ये लगातार तीसरी बार पूछ रहे हो, दूसरी बार पूछ रहे हो? दूसरी बार आया है।
सर, जैम एमएस में है दो क्वेश्चन तो 2023 का।
2023 में दो क्वेश्चन है और इक्कीस, बाईस इक्कीस में है नहीं,
यस सर। एक एक बाईस में ये वाला क्वेश्चन है
ये 22 का है और 23 में है।
और गेट में है बीस इक्कीस बाईस के।
गेट में तो खैर है ही, गेट में तो हर बार ही है, तो आ सकता है मतलब पी वैल्यू इस बार। तो पी वैल्यू आ सकता है। टू टेल टेस्ट के लिए थोड़ा फोकस करना प्लीज, क्योंकि इंटू टू टेल टेस्ट में इंटू टू करना है, राइट और लेफ्ट में नहीं करना इंटू टू। अच्छा ऐसा क्यों करना होता है इंटू टू और नॉट?
सर ये जो वन टेल्ड का फॉर्मूला है सर, ये जब म्यू वन लेस था तब, मतलब उससे म्यू नॉट से तब का है, अगर ग्रेटर होता तो
हाँ यार तेरे को पी वैल्यू कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा पहले इसके लिए।
सर मतलब वन टेल्ड में यही फॉर्मूला लगेगा ना, चाहे लेफ्ट हो चाहे राइट टेल्ड हो।
हाँ, बेटा क्यों सिमेट्रिक होता है ना टी डिस्ट्रीब्यूशन मेरे भाई, और ये क्यों देख रहे हैं? क्योंकि परसेंटेज पॉइंट वाला टेबल राइट से देखा जाता है, ग्रेटर देन।
परसेंटेज पॉइंट वाला टेबल राइट से देखा जाता है इसलिए ग्रेटर देन। और टी डिस्ट्रीब्यूशन का पी प्रोबेबिलिटी टेबल वो होता ही नहीं है, लेफ्ट से लेस देन इक्वल टू देखने वाला टेबल होता ही नहीं है कोई। तो ये परसेंटेज देखने वाला ही होता है सिर्फ, ढाई परसेंट पाँच परसेंट ऐसे होता है ना बेटा, तो परसेंटेज वाला राइट से देखता है हमेशा।
ठीक है सर।
और कोई क्वेरी इसमें? हाँ
सर एक बार पी वैल्यू का थोड़ा कॉन्सेप्ट बता दीजिए, लाइक क्यों निकालते हैं, लाइक थोड़ा ही।
आ जाओ बता दूँ, आओ देखो सारे।
हाँ जी सर।
चलो पी वैल्यू बताया तो कोई बात नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है भाई। टेबल है किसी के पास स्टैंड नॉर्मल का? बस ठीक है, आओ बच्चों, let's, let us understand why we need P value. वैसे बताया था पर लेकिन अच्छे से दोबारा और बताते हैं। हेडिंग है पी वैल्यू, ध्यान से सुनना बेटा। It is the, it is the exact probability on which, spelling which की भूल गया यार, डब्ल्यू एच आई, हाँ, on which we <laughs> reject H naught. अरे ठीक है, it is the exact probability on which we reject. जो आप कहते हो ना पाँच परसेंट पे टेस्ट कर लो, दस परसेंट पे टेस्ट कर लो, वो एक तुक्का है, वो उस, वो उसमें आ भी सकता है रिजेक्शन में, रिजेक्शन में नहीं भी आ सकता। पर ये तो जो प्रोबेबिलिटी बताएगा कि टेस्ट स्टैटिस्टिक्स आपका हमेशा किसमें आ रहा है, रिजेक्शन में, ये उसकी ही प्रोबेबिलिटी बताएगा हमेशा। चलिए देखिए बोर्ड पे, आइए बोर्ड पे, मान लो टेस्ट स्टैटिस्टिक्स फॉर्मूला ये अप्लाई कर रहे हैं हम, X bar minus mu sigma upon root N apply कर दिया, बोलो स्टैंड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, और इसका कोई ना कोई आंसर आएगा, टेस्ट स्टैटिस्टिक्स का कोई ना कोई आंसर आएगा, क्योंकि म्यू की वैल्यू गिवन होगी, एक्स बार गिवन होगा, ये सब गिवन होगा आपको। अब बोलो क्या आंसर आया, बोलो आरुषि आंसर बोलो, आपको आंसर बोलना है आरुषि मेरे को वन से लेके थ्री के बीच में ऑर्डर में, पहले वन पॉइंट, क्योंकि ताकि तेरे को, तेरे को समझ में आए, ताकि तेरे को ऐसे तुक्के में बोलने में कुछ समझ नहीं आएगा वरना।
सर ऑर्डर में 1.5।
ये टी सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होता है बेटा, ठीक है। तेरा टेस्ट स्टैटिस्टिक्स ग्रीन कलर से है बेटा, ये रहा तेरा टेस्ट स्टैटिस्टिक्स वन पॉइंट सिक्स सेवन, और जो ये तेरा कर्व है ये स्टैंड नॉर्मल का कर्व है, परसेंटेज पॉइंट वाला बेटा। अब वो पूछ रहा है कि ये टेस्ट स्टैटिस्टिक्स रिजेक्शन में कब जाएगा, कितने परसेंटेज पे ये रिजेक्शन में आ जाएगा, किसमें आ जाएगा, कौन से रीजन में, हाँ, कितने परसेंटेज पे आएगा, द टेस्ट स्टैटिस्टिक्स फॉल्स कितने परसेंटेज पे। तो उसका फॉर्मूला क्या है बेटा, probability z is greater than test statistics, ये फॉर्मूला है। तो probability z is greater than one point six seven, तो उसको क्योंकि स्टैंड नॉर्मल में तो दिया होता है ना आपको ये प्रोबेबिलिटी वाला टेबल, क्या आ रहा आंसर आशीष?
One point six seven five.
हाँ अभी बता रहा हूँ बेटा।
Six seven से point nine five
हम्म वन में से माइनस करके बता दिया यार।
two five four. Point zero four seven four.
हम्म Zero point zero five कर देता हूँ फोर सिक्स को, ठीक है। तो four point seven five percent reject कर रहा है ना मतलब, तो ये लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है। अगर मैं इसको four point seven five percent पे रखूँगा तो ये रिजेक्ट करेगा नल हाइपोथेसिस को और टेस्ट स्टैटिस्टिक्स को। अरे वी रिजेक्ट एच नॉट ना, तो टेस्ट स्टैटिस्टिक्स में कितने परसेंट पे आएगा? Four point, this is the exact probability. अगर किसी बच्चे ने पाँच परसेंट पे टेस्ट किया है तो क्या टेस्ट रिजेक्शन में आएगा? आएगा ना। पा-, कोई बच्चा, किसी ने ढाई पे किया है तो नहीं आएगा, किसी ने वन परसेंट पे किया है तो पॉइंट फाइव पे किया है तो, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है आपको।
Yes sir.
पी वैल्यू के बजाय अमर्त्य ये पूछ सकता है एग्जामिनर, ये कितने चार option A B C D, ये किस परसेंटेज रिजेक्ट कर रहा है बताओ, तो उसके लिए भी पी वैल्यू निकालनी पड़ेगी ना।
Yes sir.
तो ये किस परसेंटेज पे रिजेक्ट कर रहा है? फोर पॉइंट, तो बताओ एमएसक्यू में आ गया क्वेश्चन। अब क्या टेन परसेंट पे करेगा? अरे टेन परसेंट पे करेगा कि नहीं? क्या फाइव परसेंट पे करेगा? तो दो आंसर करेक्ट हो गए, टेन और फाइव। क्या ढाई परसेंट पे करेगा? नहीं। क्या वन परसेंट पे करेगा? नहीं, दो रिजेक्ट हो गए।
नहीं।
तो आपसे इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। अब रुको, पहले मुझे बताओ क्या ये इतनी बात समझ में आई है?
Yes sir.
हम्म, ये पहली बात थी बेटा, इतनी समझ में आई तो मैं आगे बढ़ता हूं। अब आगे इसको उतारो पहले। तो आपसे एग्जाम में ये पूछ सकता है आराम से ना भाई आशीष बाबू कि ये कितने परसेंट रिजेक्ट कर रहा है। अब बच्चा बोलेगा सर परसेंटेज तो दिया होता है हमें हमेशा, तो इसका मतलब वो पी वैल्यू पूछेगा। पी वैल्यू पूछने का इनडायरेक्ट तरीका मैं ही बनाऊँगा ऐसा कोई, पर याद नहीं रहता, यहाँ से घर जाके भूल जाऊँगा मैं। हाँ, साथ साथ जब क्लास में पढ़ाते तभी आते हैं याद कि ऐसा क्वेश्चन बना लो। हाँ हाँ लिख ले, नहीं तेरे को Alpha Plus संभालना है बाद में तो लिख ले।
मैं आपको मैसेज डाल दूँ ऐसे।
नहीं, हाँ, नहीं ठीक है, ओके। पेपर बनाते हुए ध्यान देना ही पड़ेगा।
That is the importance of talking while during the class, वरना मुझे आइडिया आता ही नहीं, पता ही नहीं चलता।
डाउट से ही नहीं कोई।
हाँ, अब यार पता थोड़ी क्या बताना क्या नहीं बताना, जब आप पूछते हो तब पता चलता है यार हाँ इसको ऐसे बताना है हमेशा। हो गया बेटा, लिख लिया आरुषि? इसमें येलो कलर देना चाहिए था नालायकों को।
Yes sir.
ओके, अब इससे बड़ी वैल्यू ले ले आरुषि, 1.67 से बड़ी वैल्यू टेस्ट स्टैटिस्टिक्स की। ये फर्स्ट ऑप्शन था बेटा। सेकंड ऑप्शन टेस्ट स्टैटिस्टिक्स की इससे बड़ी वैल्यू 2.1 ले लूं बेटा,
Yes sir.
कुछ समझाऊंगा, बड़ा अच्छी चीज समझाऊंगा, वो भी एक क्वेश्चन बन सकता है IIT JAM GATE NET के लेवल का क्वेश्चन। 2.1 टेस्ट स्टैटिस्टिक्स। फिर से, फिर से फोटो पे आ जाओ अपनी, सॉरी, फिर से हमारा, सॉरी, हमारा ये कर्व है, ये ग्रीन कलर से हमारा टेस्ट स्टैटिस्टिक्स है विच इज 2.1, और हमें कितने परसेंट पे रिजेक्ट करेगा ये बताना है, एग्जैक्ट प्रोबेबिलिटी। तो पी वैल्यू क्या होता है, probability z is greater than test statistics which is 2.1। एक बार आशीष बताइए बेटा
Zero point nine eight two one
पूरा 0.1 माइनस ना 981
nine two one four.
माइनस
Point zero one seven eight six.
तो 1.8% बोल दूं, कितने परसेंट रिजेक्ट कर रहा है? अब आ जाओ क्वेश्चन, ये टेस्ट स्टैटिस्टिक्स 1.8% पे रिजेक्ट कर रहा है, तो क्या 2% पे करेगा? दस दो परसेंट पे टेस्ट स्टैटिस्टिक्स रिजेक्शन रीजन में आएगा कि नहीं आएगा बेटा? 1.8% मतलब ये एरिया 1.8% है, 2% मतलब इससे बड़ा एरिया, 3% मतलब और बड़ा एरिया, 10% मतलब और बड़ा एरिया, आप समझ रहे हो? तो 1.8% रिजेक्ट कर रहा है ये, तो क्या 2% पे करेगा बेटा? 2 और बड़ा हुआ ना, आएगा ना, क्या 2.5 पे करेगा? इससे बड़ी सब पे करेगा, 5 पे करेगा, 10 पे भी करेगा, लेकिन किस पे नहीं करेगा? वन, वन परसेंट पे नहीं करेगा, पॉइंट फाइव पर रिजेक्ट नहीं करेगा। अब सुनो सुनो सुनो, रुको, रुको, लिखना नहीं है, लिखना है। तो आपको पता चल गया ना कब रिजेक्ट करेगा बेटा, इससे बड़ी सभी वैल्यू पे क्या करेगा, रिजेक्ट करेगा। जो भी पी वैल्यू आई है, पी वैल्यू एग्जैक्ट प्रोबेबिलिटी, इस पे तो कर रहा है रिजेक्ट, इससे बड़ी सभी पे करेगा। अब क्लियर है? अब सुनो, ये टेस्ट स्टैटिस्टिक्स से बड़ा है ना टेस्ट स्टैटिस्टिक्स वो, अरे है कि नहीं? टेस्ट स्टैटिस्टिक्स बड़ा हो गया तो बता पी वैल्यू छोटी होगी कि नहीं होगी?
टेस्ट स्टैटिस्टिक्स बड़ा हो गया तो पी वैल्यू कैसी हो गई? आओ फॉर्मूला, ये आपका फॉर्मूला होता है, होता है डिनोमिनेटर जितना छोटा नंबर उतना बड़ा, तो नंबर बड़ा तो पी वैल्यू छोटी, और पी वैल्यू जितनी ज्यादा छोटी तो इसका मतलब test statistics is significant. Test statistics is, एक क्वेश्चन आता है टेस्ट स्टैटिस्टिक्स सिग्निफिकेंट है या इनसिग्निफिकेंट है, तो सिग्निफिकेंट कब होता है? जब वो हर परसेंटेज पे रिजेक्ट करे, जब वो हर परसेंटेज पे क्या करे, close to zero percent, close to. देखो ना बेटा, टेस्ट स्टैटिस्टिक्स की वैल्यू बड़ी हो रही है, तो 1.67 से क्या हो गया टेस्ट स्टैटिस्टिक्स,
तो आगे बढ़ेगा तो रिजेक्शन मिल जाएगा।
और पी वैल्यू छोटी हो रही है। अच्छा एक बात बताओ, टेस्ट स्टैटिस्टिक्स छोटा होना अच्छा है, टेस्ट स्टैटिस्टिक्स वैल्यू बड़ी आई, इसका मतलब डिनोमिनेटर छोटा है, वेरिएंस छोटा, तो मॉडल अच्छा ना यार, वेरिएंस छोटा तो मॉडल, तो टेस्ट स्टैटिस्टिक्स की वैल्यू बड़ी हुई तो इसका मतलब इसका वेरिएंस छोटा है, तो छोटा है मतलब it will fall in which region, rejection region. तो रिजेक्ट करने में खुशी मिलती है बेटा। मैं तो सब बच्चों को बोलता हूं पाप चढ़ेगा अगर वर्ड एक्सेप्ट बोला तो, क्योंकि हम नल हाइपोथेसिस एक अजम्पशन होती है उसको रिजेक्ट करने के लिए काम कर रहे होते हैं कि एच नॉट आपका रिजेक्ट है, रिजेक्ट नहीं है, पर किताबों में कहीं पे एक्सेप्ट लिखा होता है, कुछ लिखा होता है। अब आगे और टेस्ट स्टैटिस्टिक्स बढ़ा ले बेटा, कोई और बड़ी वैल्यू ले ले, 2.8 ले लिया, राइट, और बड़ी वैल्यू ले ली बेटा, 2.8 ले लिया। अब
Nine nine
तो ये आ गया आपका, और 2.8 आपका टेस्ट स्टैटिस्टिक्स है, तो रिजेक्ट कब होगा ये? तो पी वैल्यू बतानी है बेटा अब कि कितने परसेंट पे ये रिजेक्शन रीजन में आ जाएगा। तो P value probability Z is greater than test statistics, हाँ क्या आ रहा है बेटा, point
One minus point nine nine seven four.
Point nine nine seven four four one. अब आंसर
point zero zero two five six.
कितना परसेंट हुआ ये?
Point
Two five.
Point two five percent. तो ये टेस्ट स्टैटिस्टिक्स सिग्निफिकेंट हो गया ना। तो पी वैल्यू का टेस्ट स्टैटिस्टिक्स से संबंध है कि नहीं है? तो आज आपको राज की बात बताऊं, अगर टेस्ट स्टैटिस्टिक्स 3 के आसपास आता है, चाहे नॉर्मल हो, स्टैंडर्ड नॉर्मल, चाहे टी हो, it will fall in which region? Rejection region. तो पी वैल्यू छोटी आएगी, अरे है कि नहीं? तो वो सिग्निफिकेंट हो जाएगा। तो वो क्या हो जाएगा? वो सिग्निफिकेंट हो जाएगा। तो इनका रिश्ता समझ में आ गया कि टेस्ट स्टैटिस्टिक्स बड़ा कब होगा? जब वेरिएंस छोटा होगा। वेरिएंस छोटा है तो टेस्ट स्टैट बड़ा है, टेस्ट स्टैटिस्टिक्स बड़ा है तो पी वैल्यू छोटी है, पी वैल्यू छोटी है तो means it is a significant test statistics. तो वो हर एलएस पर रिजेक्ट करेगी, हर एलएस पे क्या करेगी? रिजेक्ट। अब लास्ट वाले बताओ, कोई भी परसेंटेज बोलो, क्या 1% रिजेक्ट करेगा?
उससे बड़ी सब पे करेगा, पॉइंट फाइव पे करेगा, वन पे भी करेगा, दो पे भी करेगा, ढाई पे भी, पाँच पे भी, दस पे भी, तो वो सिग्निफिकेंट हुआ ना यार वो। ठीक है, अब क्वेश्चन बना देता हूँ। Test statistic significant, option number one, if P value tends to zero, P value tends to one, अरे ठीक है, P value is five percent, P value is ten percent, tends to zero. Question बना दिया। ये सी यू टी में ऐसे तो बच्चे वाले क्वेश्चन आते हैं।
तो ट्वेंटी थ्री वाला करा दो पी वैल्यू का।
अभी <laughs> आ रहा हूँ, आ रहा हूँ भाई, अभी करा, अभी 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 अभी।
सर जो अभी किया था क्वेश्चन उसका आंसर मेरा टू परसेंट आ रहा है।
हम्म, अच्छा,
तीन बार कर लिया।
तीन बार कर लिया, तो हमारा क्या आंसर आया था? तो राउंड फिर राउंड ऑफ कर दिया होगा शायद हमने, मे बी, हाँ। पर ठीक है, टू परसेंट इज ओके है। मैं टू परसेंट लिखता, वन पॉइंट एट नहीं लिखता कोई भी, टू लिखता है, क्योंकि परसेंटेज में टेबल ही नहीं होता वन पॉइंट एट का। तो जब टेबल से देखोगे टू परसेंट पे तो देखोगे, एग्जाम में तो टू परसेंट का टेबल दिया होगा ना, वन पॉइंट एट का टेबल दिया नहीं होगा, तो इसलिए वन पॉइंट एट तो मैंने सॉल्व किया ना, क्योंकि हमारे पास टेबल है।
नहीं तो टेबल में तो टू पॉइंट फाइव वन ही है ना, मैंने इंटरपोलेट किया।